हेलो एवरीवन, मैं simran gumber स्वागत करती हूँ आप सबका level up learning पर। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपना IGNOU का I card कैसे डाउनलोड कर सकते हो। बिल्कुल ही सिंपल स्टेप्स में बताएंगे ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। सबसे पहले आप क्या करोगे, आप गूगल पर लिख देना IGNOU स्टूडेंट लॉगिन। जैसे ही आप ये लिखोगे तो आपको ये IGNOU की समर्थ IGNOU वाली वेबसाइट शो होगी। आप इस पर क्लिक करोगे तो आप इस पोर्टल पर आ जाओगे। ठीक है जी, आप इस पोर्टल पर आए, इस पर आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन करना होता है। बट हो सकता है आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड ना याद हो। अगर आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड याद है तो आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हो, अगर नहीं याद तो उसका भी मैं ऑप्शन बता रही हूँ। ठीक है, रीसेट पासवर्ड पे दबा देना। रीसेट पासवर्ड पे दबाओगे तो यहाँ आपको अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करना है। Let suppose मैं dece के हिसाब से बताती हूँ, dece, जैसे ये आ गया dece। इनरोलमेंट नंबर में अपना इनरोलमेंट नंबर डाल के सबमिट कर देना। जब आप सबमिट करोगे तो जब आप एडमिशन ले रहे थे, आपने जो अपनी जीमेल आईडी डाली थी, आपकी नेक्स्ट पेज पे वो जीमेल आईडी शो होने लग जाएगी और नीचे आएगा कि आपकी जीमेल आईडी पे एक ओटीपी चला गया है, आपको वो ओटीपी डालना है। जब आप वो ओटीपी डालोगे तो एक रीसेट पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ पे आप अपना पासवर्ड सेट कर सकते हो। ठीक है जी, तो फिर आपका वो पासवर्ड बन जाएगा। जब आप वो काम कर लोगे तो उसके बाद कैसे लॉगिन करना है और कैसे I card download करना है मैं वो बता रही हूँ। ठीक है जी, अब आपने क्या करा, मान लो आप यहाँ पर इस स्टूडेंट पोर्टल पर आए। अब आप यहाँ स्टूडेंट लॉगिन पे आए, यूज़र नेम पे अपना इनरोलमेंट नंबर लिख देना, पासवर्ड पे अपना जो आपने पासवर्ड बनाया है वो पासवर्ड लिख देना और ये जो कैप्चा पूछ रहा है ये कैप्चा लिख के आप लॉगिन कर देना। आप जैसे ही लॉगिन करोगे तो ये ऐसे आपका अकाउंट खुल जाएगा और यहाँ पर शो हो रहा है DECE diploma in early childhood care and education, यानी कि आप इस कोर्स के स्टूडेंट हो। आप अपने स्क्रीन पर हो, ये आपकी प्रोफाइल खुल गई। आप यहाँ क्या करोगे, यहाँ पर आपको मेन्यू का ऑप्शन दिख रहा है। मेन्यू के ऑप्शन पे जाकर यहाँ पे स्टूडेंट का ये जो खुला, आपको ये लास्ट में जो सर्विसेज है इस पे क्लिक करना है। आपने सर्विसेज पे क्लिक करा तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन शो हो रहे हैं। अगर किसी को स्टडी सेंटर के चेंज करवाना है तो उसकी रिक्वेस्ट, या रीजनल सेंटर चेंज करवाना है उसकी रिक्वेस्ट, यहाँ पर सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। हम सीधा आते हैं I card पे, जिसके बारे में हम ये वीडियो बना रही है। जैसे जैसे आप नीचे गए, नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर दिख गया I card, download program I card. आपने इस पर क्लिक here करा तो यहाँ पर आपका शो होने लग गया कि ये आपका प्रोग्राम है और यहाँ से आप अपना I card download करना चाहते हो। ठीक है जी, आप I card ही अपना डाउनलोड करना चाहते थे, आपने इस पर क्लिक करा तो यहाँ पर आपका I card download हो गया। अब यहाँ पर आप ओपन करके अपना I card देख सकते हो। अब बच्चों को क्या कन्फ्यूजन होती है, मैम इसका पासवर्ड क्या है, है ना, बच्चों को यही ज़्यादा कन्फ्यूजन रहती है, इसका पासवर्ड वो होता है जो आपका इनरोलमेंट नंबर है। इनरोलमेंट नंबर ही आपका पासवर्ड होता है। तो यहाँ पर मान लो इनरोलमेंट नंबर को मैंने ओके कर दिया, ओके कर दिया तो यहाँ पर ये इस बच्चे का आई कार्ड ओपन हो चुका है। इसके अंदर आपकी सारी डिटेल्स होती हैं। तो सब बच्चे अपना आई कार्ड डाउनलोड करके ज़रूर रख लेना, क्योंकि जब असाइनमेंट सबमिट करते हैं तब भी आई कार्ड आगे लगाते हैं, प्रोजेक्ट सबमिट करते हैं तब भी आई कार्ड लगाते हैं, जब एग्जामिनेशन फॉर्म भरते हैं, सॉरी जब एग्ज़ाम देने जाते हैं तब भी अपना आई कार्ड साथ लेकर जाना होता है। तो अपने आई कार्ड को संभाल कर ज़रूर रख लेना। आई होप आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी होगी, क्योंकि बहुत से बच्चों को कन्फ्यूजन हो रही थी, मैम पता ही नहीं चल रहा आई कार्ड कैसे डाउनलोड करने हैं, बहुत कन्फ्यूजन हो रही है। तो मैंने बिल्कुल आसान शब्दों में बता दिया, बिल्कुल आसान स्टेप्स में कि आप अपना आई कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो को लाइक कर देना, नीचे कमेंट करके बता देना क्या तुम्हारा आई कार्ड डाउनलोड हो गया ना, और क्या तुम तैयार हो अपनी पढ़ाई करने के लिए। और चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, क्योंकि सारा साल तुम्हारे लिए इतने इंपॉर्टेंट अपडेट्स आने वाले हैं। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, आगे बढ़ते रहो, मेहनत करने वालों को सफलता ज़रूर मिलती है। थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ।